हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है सारे बच्चे अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई खूब मन से कर रहे होंगे। तो चलिए बच्चों, आज हम लोग फिर पढ़ लेते हैं। पढ़ना नहीं, आज तो हमारी लिखने की बारी है। पढ़े तो हम पिछले वीडियो में थे। क्या पढ़े थे हम? पिछली वीडियो में पढ़े थे हिंदी वर्णमाला। तो हिंदी वर्णमाला में क्या पढ़े थे? हिंदी वर्णमाला में पढ़े थे हम प अक्षर से तीन शब्द। मैं आपको रिमाइंड करा देती हूँ, फिर हम आज प लिखेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम मैं रिमाइंड करा रही हूँ आपको कि प से तीन अक्षर क्या, सॉरी, प से तीन शब्द हम क्या पढ़े थे। तो प से पहला शब्द था प से पतंग, ठीक है बच्चों, और दूसरा था प से पति पपीता, और तीसरा था प से पटाखा। उसकी ऊपर नीचे हो सकता है, हो सकता है आप पढ़ेंगे ना तो थोड़ा सा पतंग ऊपर हो, पटाखा नीचे हो, पपीता ऊपर हो, ठीक है, तो वो आप मैनेज कर लीजिएगा। ठीक है, मुझे जितना याद आ रहा है मैं बता दे रही हूँ कि तीनों शब्द आपको याद आ जाएं, ताकि पतंग, पटाखा और पपीता हमने पढ़ा था। ठीक है बच्चों, तो चलिए आज हम प लिखते हैं, यानी कि आसान तरीके से कितना अच्छे से हम प जल्दी से बना लेंगे, ये हम सीखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। देखिए प कैसे लिखेंगे। सबसे पहले आप लोग को भी साथ में यदि लिखना है तो क्या करिए आप कि आप हिंदी नोटबुक निकालिए। ठीक है, तो चलिए हिंदी नोटबुक निकाल लिए ना, अब लिखिए। चलिए देखिए क्या करिए, सबसे पहला क्या काम करते हैं हम, सबसे पहले एक स्लीपिंग लाइन देंगे, जिसको कि लिटाने वाली लाइन हम कहते हैं ना, सीधा लाइन ऐसे खींचेंगे लिटा के, और उसके बाद से बीच में डॉट दे के, और क्या करेंगे कि इस बार क्या करना है, दो डॉट देनी है। देखिए बच्चों, पिछली बार हमने एक डॉट दिलवाया था ना, इस बार दो डॉट देनी है। तो क्या करेंगे, पहले स्लीपिंग लाइन देंगे, उसमें थोड़ी थोड़ी दूर पे दो डॉट बना देंगे। ठीक है, एक आगे डॉट, एक उसके आगे डॉट, ठीक है, पीछे डॉट। ठीक है, तो जो पीछे वाली डॉट है ना, वहीं से एक लाइन गिरा देंगे हम, छोटी सी गिरानी है, बहुत बड़ी नहीं गिरानी है। ठीक है, ऐसे गिर गई, और जो उसको गिराने के बाद से एक डॉट फिर बीचों बीच में दे देंगे। ठीक है, ये तो दिला गया। अब जो दूसरी डॉट थी ना, यानी कि आगे वाली डॉट, अब वहाँ से उठाएंगे और जो ये डॉट है ना, उसको बायां से दाएं की तरफ, यानी लेफ्ट से ऊपर से, सॉरी ऊपर से और दाहिने साइड में मोड़ते हुए ले आके डॉट से सटा देंगे, एकदम उसी से टच करा देंगे। ओके, और देखिए तब उस तरह से क्या बन गया हमारा, आसानी तरीके से प बन गया। आप भी बनाइए, बार बार बनाइए, जितना ज़्यादा बार बनाएंगे उतना अच्छे से बनाने आ जाएगा आपको। हो सकता है एक बार दो बार में कन्फ्यूजन हो, आपको नहीं बनाने आए, लेकिन अगली बार में हमको पूरी उम्मीद है कि बहुत अच्छे से आप बना लेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए इतना ही से वीडियो समाप्त करते हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा अपना, और चैनल से जो लोग पहली बार जुड़े हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और पढ़ाई से रिलेटेड यदि कुछ भी मन में हो, आपको कोई बात पूछनी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप अपना बहुत ख्याल रखें। Please take care, good bye and bye bye.